मौजूद हैं राजधानी लखनऊ के आपदा नियंत्रण केंद्र में। यहाँ से आपदा नियंत्रण विभाग के द्वारा लगातार निगरानी बरती जा रही है। प्रदेश में जो कुछ जनपदों में बाढ़ है, वहाँ कैसे सहायता पहुँचाई जाए, यहाँ पर लगातार निगरानी बरतते हैं। हमारे साथ आदित्य जी हैं राहत आयुक्त कार्यालय से। मैडम, किस तरीके से आप लोग नियंत्रित कर रहे हैं रेस्क्यू ऑपरेशन को, और ख़ासतौर से वर्तमान स्थिति क्या है इस समय प्रदेश की?
देखिए, वर्तमान में 15 जनपद ऐसे हैं प्रदेश के जहां पर कुछ कहीं-कहीं छुटपुट जगहों पर जलभराव की स्थिति है, जिसमें से शाहजहांपुर जिला ऐसा है आज की तिथि में जहां पर कुछ लोगों को उनके घरों से निकल करके अन्यत्र स्थान में रहना पड़ रहा है। जिला प्रशासन ने बाढ़ शरणालय बनाए हुए हैं, उन बाढ़ शरणालयों में उनको सुरक्षित लेकर के पहुंचाया गया है। और जहां तक लोगों के बचाव और निकालने की बात है, हम लोगों ने प्री डिप्लॉय ऑलरेडी पीएसी को, एनडीआरएफ को कर रखा है पहले से ही। और ये जो एनडीआरएफ और पीएसी के बटालियंस हैं, टीमें हैं, ये लगातार निरंतर फील्ड में राहत बचाव कार्य कर रही हैं, जिला प्रशासन के साथ समन्वय कर रही हैं। राहत आयुक्त महोदय प्रतिदिन समीक्षा कर रहे हैं जनपदों के साथ, जिसमें एसडीआरएफ, एनडीआरएफ की टीमें भी सम्मिलित रहती हैं। और उसमें हमें पता होता है कि कौन से ज़िले को किस तरीके की फोर्स की आवश्यकता है, अकॉर्डिंगली उस तरीके के रिसोर्सेस उस जनपद में डिप्लॉय किए जा रहे हैं। तो निरंतर जिला प्रशासन हाई अलर्ट पर है, जो राहत बचाव कार्य हैं वो निरंतर किए जा रहे हैं। इसके अलावा खाद्यान्न सामग्री, लोगों के रहने की, खाने की व्यवस्था, वो सारी व्यवस्थाएं सुनिश्चित की जा रही हैं।
पंद्रह जनपद प्रभावित हैं, इनमें कौन कौन सी नदियाँ सबसे ज़्यादा उफान पे हैं और आने वाली चुनौतियाँ आपको लगता है किन जनपदों में सबसे ज़्यादा अभी रहेंगी?
देखिए, नेपाल से नेपाल में और उत्तराखंड में बारिश के कारण जो अचानक स्थिति उत्पन्न होती है उत्तर प्रदेश में, वो इन्हीं दोनों क्षेत्रों में जो वर्षा होती है, तो शारदा, घाघरा, राप्ती, बूढ़ी राप्ती, इन नदियों में ज़्यादा अभी जो पानी है वो इन नदियों में ज़्यादा है। अभी गंगा और यमुना में ऐसा पानी नहीं है जिसके कारण कोई विषम स्थिति उत्पन्न हो, लेकिन जनपद तब भी हाई अलर्ट पर हैं सारे और निरंतर फील्ड पर दौरे कर रहे हैं और वहाँ की व्यवस्था वो सुनिश्चित कर रहे हैं कि कहीं भी बाढ़ की कोई स्थिति उत्पन्न न होने पाए।
श्रावस्ती, बलरामपुर और सिद्धार्थनगर में सु, आ, कल सुनने में आया था एक पानी अचानक से आ गया था।
सिद्धार्थनगर में, हाँ, सिद्धार्थनगर में जो खड्डा तहसील है वहाँ पर पानी आ गया था। 106.07 मीटर घाघरा नदी का जो जलस्तर है वो खतरे का जलस्तर है और 106.25 पर वो बह रही थी, आ, मतलब पॉइंट वन एट मीटर ऊपर बह रही थी। लेकिन अभी वर्तमान में एक जलस्तर कम हो रहा है और लगभग 9000 परिवार हैं जो उससे, 9000 जनसंख्या है जो उससे प्रभावित हो रही है। वहाँ पर एनडीआरएफ की एक टीम, एसडीआरएफ की एक टीम वहाँ पर तैनात है। कोई इमरजेंसी सिचुएशन उत्पन्न नहीं हो रही है। हाँ, पर जो जल भराव की स्थिति है उसके कारण राहत एवं बचाव कार्य सारे किए जा रहे हैं।
पीलीभीत और लखीमपुर की क्या स्थिति है मैम, और आने वाले समय में मौसम विभाग क्या कह रहा है कि आगे की स्थितियां अब जलस्तर घटेगा नदियों का?
पीलीभीत का ही जो पानी था पीलीभीत में परसों काफ़ी स्थिति गड़बड़ थी, वहाँ पर काफ़ी एकदम से पानी आ गया था और कुछ लोगों को एयर रेस्क्यू भी करना पड़ा था। सात लोग थे जो अपने जानवरों को लेकर के गए थे जंगल में, वो वहीं फंस गए थे तो उनको एयर रेस्क्यू करके निकालना पड़ा। परसों की स्थिति के बाद कल थोड़ा वहाँ सामान्य हुई थी, आज पीलीभीत में स्थिति काफ़ी सामान्य की ओर है। वहीं का पानी शाहजहाँपुर में आया है। ये धीमा कर दीजिए। तो शाहजहाँपुर में जो पानी आया है वो वहीं से आया है और उसी के कारण शाहजहाँपुर की स्थिति, वहाँ एक हॉस्पिटल में भी पानी भर गया था शाहजहाँपुर में, लेकिन तत्काल उस पानी को वहाँ से पेशेंट्स को निकाल करके दूसरे हॉस्पिटल्स में शिफ्ट किया गया। बहुत ही क्विक इस तरीके से कार्यवाही वहाँ पर सुनिश्चित।
सैकड़ों गाँव प्रभावित हुए हैं मैम, आप लोगों की रिपोर्ट में है। ऐसे में जिन लोगों को राहत शिविरों में रखा जा रहा है, किस तरीके की आपकी प्राथमिकता है कि उन लोगों को पर्याप्त सुविधाएँ मिलती रहें, चाहे स्वास्थ्य सुविधा हो, चाहे खाद्य की सुविधा हो?
देखिए, इस वर्ष जो बाढ़ की तैयारी है वो हमने जनवरी से ही शुरू कर दी थी। जनवरी माह में ही प्रथम जो शासनादेश जाता है जिसमें विभिन्न राहत सामग्रियों के टेंडर कर लिए जाने के निर्देश होते हैं जनपदों को, वो जनवरी माह में ही दे दिए गए थे। और ताकि चुनाव की अधिसूचना के कारण जो हमारा खाद्य सामग्री के टेंडर इत्यादि हैं वो प्रभावित ना हो, तो हमारी तैयारी काफ़ी हमने पहले से ही एडवांस में कर रखी थी। सभी जिलों में खाद्यान्न सामग्री उपलब्ध कराई जा रही है। जिन लोगों को शरणालय में लेकर आया गया है उनके खाने की, रहने की, उनकी सुरक्षा के लिए विशेष इंतजाम किए गए हैं। रोशनी के वहाँ पर पर्याप्त इंतजाम के माननीय मुख्यमंत्री महोदय के निर्देश थे, उनके खान पान, उनको गर्म खाना उपलब्ध हो। तो माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश के क्रम में जो भी जितने भी बाढ़ शरणालय बनाए गए हैं उनमें ये सभी सुविधाएं मुहैया कराई जा रही हैं। गर्म खाना वहाँ पर वहीं बन रहा है ताकि लोगों को गर्म खाना मिले, गर्मी का मौसम है, ख़राब ना हो जाए बाहर से लाने में। और सुरक्षा की व्यवस्थाएं, तो सारी व्यवस्थाएं, नौकाओं की प्री पोजिशनिंग की गई है, तो सारी व्यवस्थाएं पहले से सुनिश्चित हैं। सारे जिलों को धनराशि शासन द्वारा जारी कर दी गई है और उनके पास ना तो धनराशि की कमी है, ना ही किसी प्रकार के आ, आ, संसाधन जैसे कि एसडीआरएफ, एनडीआरएफ या पीएसी जो रेस्क्यू फोर्सेज होते हैं, तो लगातार उनका प्री डिप्लॉयमेंट है आ, आ, फील्ड में। तो कहीं कोई इस तरीके की आ, समस्या जहां पर आ, कोई राहत बचाव कार्यों में कोई कठिनाई आ रही हो या विषमता हो, ऐसा कोई नहीं जगह।
लगातार दो दिन सीएम योगी आदित्यनाथ ने भी जाकर वहां पर जमीनी हालात देखे, आगे की क्या रणनीति है आपकी?
प्रतिदिन राहत आयुक्त महोदय की अध्यक्षता में प्रतिदिन जिलों के साथ समीक्षा बैठक सुबह 11 बजे आहूत की जाती है, जिसमें कि वो आ, स, कोई भी अगर स्थिति उत्पन्न हो रही है जनपद में, उन्हें कोई रिसोर्सेज चाहिए राज्य स्तर से, उसके बारे में चर्चा होती है और समीक्षा होती है। इसके अलावा मैं आपको दिखाना चाहूँगी, हमारे यहाँ पर ये स्टेट इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर है।
ये स्टेट इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर में हम निरंतर नेपाल में हो रही जो वर्षा है, नेपाल की वेबसाइट में जो वहाँ की वर्षा और नदियों की स्थिति बताते हैं, उसको हमारा कंट्रोल रूम वॉच करता रहता है। उत्तराखंड में हुई वर्षा और नदियों की स्थिति वॉच करता है, ताकि हमें लीड टाइम मिल जाए, हमें पहले से ही पता चल जाए कि अगर उत्तराखंड में कोई जनपद है जहाँ से पानी हमारे यहाँ आ रहा है, तो अगर वहाँ वर्षा हो रही है तो वो दस घंटे में, बारह घंटे में या आठ घंटे में हमारे प्रदेश में प्रवेश करेगा। तो निरंतर ये जो स्टेट इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर है, राहत आयुक्त के अधीन ये कार्य कर रहा है, तो ये निरंतर क्रियाशील रहता है। यहाँ पर कॉल्स आते रहते हैं। हमने वन ज़ीरो सेवन ज़ीरो जो हमारा हेल्पलाइन है उस पर निरंतर लोग फ़ोन कर रहे हैं जिसको भी कोई आवश्यकता हो रही है, और यहाँ से उनको गाइडेंस और हैंड होल्डिंग हो रहा है। तो हमारी।
हमारी भी अपील है कि सभी लोग अगर किसी को कोई समस्या आ रही है वन जीरो सेवन जीरो पर आप सहायता मांग सकते हैं, यहाँ से मदद की जाएगी। मैम, आपने जानकारी दी प्रदेश में बाढ़ के हालातों की, आपको धन्यवाद। तो बिल्कुल राहत आयुक्त कार्यालय के द्वारा बाढ़ पर लगातार निगरानी बरती जा रही है, कहीं कोई समस्या है वहाँ पर समाधान के लिए यहाँ से निर्देशित किया जा रहा है। बाढ़ की जो भी स्थिति है, लेकिन सरकार पूरी तरीके मुस्तैद है लोगों को राहत पहुँचाने के लिए। कैमरामैन रामजी वाजपेयी के साथ विकास सिंह, DD News lucknow.